हेलो एवरीवन, इस वीडियो में चर्चा का विषय होगा धोखा निबंध और लोभ और प्रीति निबंध। पहले धोखा निबंध पर चर्चा करेंगे, फिर लोभ और प्रीति पर। उन्हीं तथ्यों को देखेंगे जो हमारी परीक्षा की दृष्टि से इम्पॉर्टेंट है, हमारे paper code M H D zero four के लिए आवश्यक है। सिर्फ उन्हीं तथ्यों को देखते हुए चलेंगे जिससे कि हमार, हमारा पेपर आसान तरीके से हो जाए, हम उसमें सारे क्वेश्चन इस टॉपिक से आने वाले कर पाएँ। चलिए पहला निबंध लेते हैं धोखा, जिसके लेखक हैं प्रताप नारायण मिश्र। यह निबंध विधा की रचना है और उसके अंदर यह ललित निबंध है। निबंध नवगीत संकलन में इसका प्रकाशन सन 1919 में हुआ था। उससे पहले यह प्रताप नारायण मिश्र के पत्रिका ब्राह्मण में प्रकाशित हुई थी। इसमें मिश्र जी ने यह बताने की कोशिश की है कि मनुष्य किस प्रकार धोखा खाता है और फिर उससे कैसे उबरता है तथा दूसरे लोगों को धोखा देने में लग जाता है। धोखा देना अगर बुरा समझा जाता है तो किसी से धोखा खाना भी मूर्खता समझी जाती है कि अर्थात अगर धोखा दे रहे हो तो ये बुरी बात है, लेकिन अगर धोखा खा रहे हो तो मतलब तुम मूर्ख हो, ऐसा समझा जाता है। प्रताप नारायण मिश्र ने इस निबंध में दार्शनिक और मनोवैज्ञानिक पहलुओं का अत्यंत रोचक वर्णन किया है। यहाँ पे उन्होंने दार्शनिक तथ्यों को और मनोवैज्ञानिक जो सोच होता है, होती है व्यक्ति की, उसको इन्होंने उद्घाटित किया है। जैसे राम मरीच से धोखा खा जाते हैं, निबंध में मिश्र जी कहते हैं कि राम मरीच से धोखा खा जाते हैं जो स्वर्ण हिरन बन के आया रहता है उससे, तो हमारी क्या सामर्थ्य है, हम तो इंसान हैं, अर्थात हम तो धोखा खा ही सकते हैं। प्रताप नारायण ने इस निबंध में कई तथ्यों को उजागर किया है, जैसे ईश्वर संबंधी सोच उनकी हमें देखने को मिलती है इसमें, जगत को मिथ्या मानते हैं वह भी इस निबंध में उन्होंने दर्शाया है। धोखे की नीति को उन्होंने यहाँ पे दर्शाया है, जैसे धोखा संबंधी सोच किस प्रकार उद्घाटित करते हैं उसको देखिए। भगवान राम व मारीच का जिक्र करके इसका उद्घाटन करते हैं। जैसे भगवान राम धोखा खा जाते हैं जब मारीच स्वर्ण हिरण बनकर आता है, तो यहाँ पे ईश्वर संबंधी विचारधारा उनकी परिलक्षित होती है। दूसरी, जगत को मिथ्या मानना, इन्होंने भगवान श्री कृष्ण का उदाहरण देकर जगत को मिथ्या बताया, जैसे और धोखे को उचित भी ठहराया, जैसे कि श्री कृष्ण विभिन्न लीलाओं के माध्यम से एवं अवसर के माध्यम से अपने को परिवर्तित करते हैं। जैसे भगवान श्री कृष्ण जो है, यहाँ पे अद्वैतवाद का इन्होंने उदाहरण जिक्र मिलता है। जैसे अद्वैतवादी जो हैं वे जगत को मिथ्या मानते हैं। और धोखे की नीति में देखें तो इन्होंने श्री कृष्ण का उदाहरण दिया है कि श्री कृष्ण जब समझते थे तब दूसरी नीति अपना लेते थे और जब समझते थे उचित तब दूसरी नीति, जैसा कि हमें महाभारत में कई जगह देखने को मिलता है और उनके श्री कृष्ण के जीवन काल में भी हमें देखने को मिलता है।
आचार्य मिश्र जी कहते हैं कि धोखा खाना या देना बुरा समझा जाता है, किंतु कोई भी चीज़ बुरी नहीं है, केवल उसके व्यवहार का नियम बनने बिगड़ने से दुविधा उत्पन्न होती है। जैसे धोखा देना अच्छा भी है और खाना भी अच्छा है और बुरा भी है। क्यों? क्योंकि किसी किसी जगह पर धोखा देना अच्छा हो सकता है और किसी जगह पर बुरा हो सकता है। जैसे श्री कृष्ण जब धोखा देते थे तो वो अच्छाई के लिए देते थे, तो वहाँ इसको धोखे को मिश्र जी उचित ठहराते हैं। इसके बाद भाषा शैली की बात करें तो भाषा में शब्दों को अपनी सुविधा अनुसार ढालने का कार्य इन्होंने किया है कि शब्दों को अपनी सुविधा के अनुसार ढाल लेते हैं। मुहावरों व कहावतों का सुंदर प्रयोग प्रताप नारायण मिश्र ने किया है। जैसे खल, कलाई खुलना, प्रपंच रचना, नाग भौ सिकोड़ना आदि मुहावरे यहाँ देखने को मिलते हैं। तत्सम शब्दों के साथ तद्भव तथा जनसाधारण में प्रयुक्त अरबी, फारसी तथा उर्दू का प्रयोग इन्होंने अपनी, अपने निबंध में अपनी भाषा में किया है। अब निबंध की शैलीगत विशेषताएं देखें, ये वाला बिंदु यहाँ पे ज़्यादा आवश्यक रहेगा। अगर प्रश्न बनेगा तो या तो शैलीगत विशेषताओं से बनेगा या तो भाषा शैली से बनेगा। चलिए देखते हैं निबंध की शैलीगत विशेषताएं। इसे किस श्रेणी का निबंध कहा जाए, धोखा निबंध को किस श्रेणी का निबंध कहा जाए, इस पर विवाद है। और एक और एक विचार जो कि इसे विचार प्रधान निबंध मानता है और दूसरा इसको भाव प्रधान। तो इसमें दोनों विशेषताएं अपने को देखने को मिलती हैं। जैसे कि यहाँ पे हम देखेंगे कि धोखा को निबंध शैली के दृष्टि में किस वर्ग से रखा जाए, इस पर द्वंद्व तो है ही। जैसे धोखा खाना या धोखा देना एक मानवीय क्रिया है, इसी धोखा को मिश्र जी ने निबंध का विषय बनाया। धोखा शब्द पर विचार करते हुए लेखक ने इसके वैचारिक और दार्शनिक पक्षों पर भी पर्याप्त प्रकाश डाला है। इस निबंध की शुरुआत में ही लेखक ईश्वर और उसकी सृष्टि के पारस्परिक संबंधों को पर विचार करते हैं, जो कि एक गंभीर विषय हो जाता है, वैचारिक हो जाता है। किंतु दूसरे पक्ष में देखें तो वहाँ इस निबंध की में जो वैचारिकता है उसको तोड़ते हुए, गंभीरता को तोड़ते हुए वो कुछ ऐसी पंक्तियों का प्रयोग करते हैं जो हमें थोड़ा सा विचार से, प्रधानता से, गंभीरता से उबारती हैं। जैसे बहुत ज्ञान छांटना सत्यानाशी की जड़ है। वाक्य ही नहीं, जहाँ भरम खुल गया वहीं लाख की भलमनसी खाक में मिल जाती है। तो यहाँ हम देखते हैं कि किस प्रकार पहले गंभीरता है, फिर भाव है, ये चीज़ें हमें यहाँ इनके निबंध में देखने को मिलती हैं। कुल मिलाकर हम इसे ना तो भाव प्रधान निबंध में पूर्णता रख सकते हैं और ना ही विचार प्रधान निबंध में। इसमें लेखक का, लेखक की विशेषता उभरती है कि मिश्र जी ने जिंदा दिली और व्यंग विनोद की पूरी छटा निबंध में व्यक्त की है, लेकिन वे कहीं भी भावना के प्रवाह में बहे नहीं। तो ये रही ये रही इसकी भाषा शैली। अब बात करेंगे अगले निबंध लोभ और प्रीति पर, जिसके लेखक हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल। लोभ और प्रीति, इसके लेखक आचार्य रामचंद्र शुक्ल हैं। यह भी एक निबंध है और मनोविकार संबंधी निबंध है। मन में जो इंसान के विकार आते हैं जैसे लोभ, प्रीति, ठीक है, लालच या फिर प्रेम, इन सबको और ऐसे ही विषयों को लेकर रामचंद्र शुक्ल निबंध लिखते हैं। तो यहाँ पे मनुष्य के जीवन से लोभ का और प्रीति का गहरा संबंध है और इसे ही निबंध का विषय बनाया गया है। भाव और विकार संबंधी निबंध चिंतामणि भाग एक, भाग दो, भाग और तीन में उनके प्रकाशित हैं, जिनमें भाग एक जो है भाव प्रधान भाव प्रधान निबंधों के लिए और विकार संबंधी निबंधों के लिए प्रमुख है, उसमें ये निबंध ज़्यादा हैं। और भाव व मनोविकार संबंधी तथा समीक्षात्मक निबंधों की रचना शुक्ल जी ने अधिक की है। मनोविकारात्मक निबंध चिंतामणि भाग एक में संकलित है, जिसमें भय, क्रोध, श्रद्धा, लज्जा और ग्लानि, करुणा आदि ऐसे दस निबंध इनके मनोविकारात्मक निबंध देखने को मिलते हैं। बौद्धिकता व भावनात्मकता के में परस्पर संतुलन बनाकर लेखन करना शुक्ल जी की विशेषता है। शुक्ल जी ने अपने निबंधों में हृदयगत अनुभूतियों को स्थान देते हुए संतुलित बात कर, की है। वे अपने निबंधों में संतुलित बात करते हैं, वहाँ पे भाव भी होते हैं और वैचारिकता भी होती है। और किसी भी चीज़ की परिभाषा देना होता है बहुत गठी हुई भाषा का और सधी हुई भाषा का प्रयोग शुक्ल जी करते हैं। इसमें हम निबंध के निबंध पर बात नहीं कर रहे हैं कि जो निबंध है उसका मूल प्रतिपाद्य नहीं देख रहे हैं, सिर्फ उसकी विशेषताएँ देखते हुए चल रहे हैं और उसकी भाषा शैली और लेखक का क्या दृष्टिकोण रहा था, इन सब चीज़ों पर चर्चा करते हुए चल रहे हैं। निबंध आप लोग स्वयं भी पढ़ सकते हैं, पढ़ा ही होगा अपने सिलेबस में, तो इसीलिए सिर्फ उसी बिंदु पर चर्चा कर रहे हैं जो हमारे एग्जाम की दृष्टि से इम्पॉर्टेंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ हमने बात की शुक्ल जी ने अपने निबंधों में हृदयगत अनुभूतियों को स्थान देते हुए संतुलित बात की है जो है। फिर इसके बाद व्यक्ति प्रधान या विषय प्रधान, इनके निबंधों में प्रश्न उठता है कि ये व्यक्ति प्रधान है या विषय प्रधान है, तो इस पर शुक्ल जी टिप्पणी करते हैं कि यह निर्णय मैं अपने पाठकों पर छोड़ता हूँ कि ये मेरे निबंध किस प्रकार, किस श्रेणी में रखे जाने चाहिए, व्यक्ति प्रधान श्रेणी में या विषय प्रधान श्रेणी में।
आगे मनोविकार संबंधी निबंधों में रचनाकार के व्यक्तित्व की निश्चल अभिव्यंजना का प्रमुख स्थान रहता है, जो कि हम इस निबंध में देखते हैं। शुक्ल जी ने यह अनिवार्य रूप, शुक्ल जी में यह अनिवार्य रूप से विद्यमान है। अब भाषा की बात करें तो शुक्ल जी निबंध को गद्य की प्रमुख विधा स्वीकार करते हैं। वे कहते हैं यदि गद्य काव्य की कसौटी है तो निबंध गद्य की कसौटी है। कि अर्थात यदि काव्य में गद्य होना चाहिए, वैसे गद्य के अंदर निबंध होना चाहिए। अगर निबंध नहीं है तो गद्य किसी काम का नहीं है। और यह भी कहते हैं कि अगर किसी का किसी का रचना क्रम देखना है तो उसका निबंध देखिए, अगर उसके निबंध उत्कृष्ट हुए तो अवश्य ही एक उत्कृष्ट रचनाकार है। मनोविकारों का विवेचन, स्वरूप निर्धारण व परिभाषा आदि बताते हुए शुक्ल जी सूत्र शैली का प्रयोग करते हैं। जैसे कि लोभ की परिभाषा देते हुए उन्होंने कहा, किसी प्रकार का सुख या आनंद देने वाली वस्तु के अभाव, वस्तु के संबंध में मन की ऐसी स्थिति हो जिससे उस वस्तु के अभाव की भावना होते ही उसे पाने की प्रबल इच्छा उत्पन्न होने लगे, उसे प्राप्ति की प्रबल इच्छा हो उठे, उसे ही लोभ कहते हैं। तो यहाँ हम देखते हैं कि इसमें से एक भी शब्द निकाल पाना संभव नहीं है। तो यहाँ हमने देखा किस प्रकार इन्होंने अपनी भाषा का प्रयोग किया और इनके किस तरीके से परिभाषाएं देते हैं, कितनी सधी हुई भाषा का प्रयोग करते हैं। इसमें बौद्धिकता एवं भावनात्मकता का परस्पर संतुलन देखा, मनोविकार संबंधी निबंध हमने देखे। इसके बाद इसके पहले वाले निबंध में धोखा की चर्चा की हमने। और मिलते हैं अगले वीडियो में। सारा सिलेबस mhd4 का समराइज है, उसमें जो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, और एग्ज़ाम हॉल में जाने से पहले आप उस वीडियो को देखकर ज़रूर जाइएगा, इससे आपको रिवीजन रहेगा और याद रहेंगे तथ्य, तो आप एग्ज़ाम में बेहतर।